Chegg India online platform का एक्सपर्ट अकाउंट रिवोक होने के बाद सबसे बड़ा क्वेश्चन यही होता है कि कैसे उस अकाउंट को वापस लाया जाए या फिर कैसे उसे रीएक्टिवेट किया जाए। और इसी को इसी टॉपिक पर मैंने एक वीडियो बनाया था जिस पर मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला था। बहुत सारे एक्सपर्ट्स के अकाउंट उसमें वापस आ भी गए थे और रीएक्टिवेट हो भी गए थे, और जिनके अकाउंट नहीं आ पाए थे वो बहुत सारे मुझसे क्वेश्चंस करते हैं कि क्यों नहीं आ रहे हैं। आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं। तो उन क्वेश्चंस का आंसर मैं आज आपको देना चाहता हूँ। सबसे बड़ा सवाल तो एक्सपर्ट्स का ये रहता है कि अगर उन्होंने फिफ्टीन डेज़ या फिर ट्वेंटी डेज़ या फिर ट्वेंटी फाइव डेज़ अगर क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, जितने भी क्वेश्चन उन्होंने सॉल्व किए हैं और उनका अकाउंट एकदम से रिवोक हो जाता है, तो क्या उनको पेमेंट मिलेगा? तो इसका आंसर सीधा सीधा ये है कि उनको पेमेंट ज़रूर मिलेगा। उनके जो डेट आने वाली फिफ्टींथ डेट जो अगले महीने की होती है उसमें उनको पेमेंट मिलेगा। लेकिन अगर उनका अकाउंट ट्वेंटी फिफ्थ डेट पर रिवोक हुआ है और अगर फिर भी वो अभी चल रहा है तो उसका मतलब ये है कि उसके वो जल्द ही रिवोक हो जाएगा। और रिवोक होने के बाद अगर आप किसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो वो क्वेश्चन नहीं काउंट होता। तो इसीलिए अगर आपको अगर रिवोक का मेल आ चुका है और फिर भी अगर आपका अकाउंट चल रहा है तो आप फिर क्वेश्चन सॉल्व मत करना, समझ जाना कि आपका अकाउंट रिवोक हो चुका है और जल्दी से उसकी टिकट रेस कर देना। और पेमेंट के बारे में कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन आपने आपके रिवोकेशन डेट के पहले तक किए होंगे उन सारे क्वेश्चंस का पेमेंट आपको मिलेगा। और दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये था कि जितने भी एक्सपर्ट्स थे वो ये पूछते हैं कि मेरा मेरा सी एफ स्कोर पिछले महीने अस्सी परसेंट था या फिर अस्सी से नब्बे परसेंट था, लेकिन फिर भी इस महीने में मेरा सी एफ स्कोर एकदम से थोड़ा सा डाउन गया और मेरा अकाउंट रिवोक हो गया। तो एक्चुअली वो जो अकाउंट जो आपका रिवोक होता है वो ट्रेनिंग सेशन में होता है, यानी कि आपकी उस टाइम पे ट्रेनिंग चल रही होती है कि आप अच्छे एक्सपर्ट्स हो या नहीं। जैसे जैसे आपके कॉमिक्स के रिव्यूज़ आने बंद हो जाते हैं, जैसे कि जब जैसे आपके क्वेश्चंस के रिव्यूज़ आते हैं कि आपने किस तरह से परफॉर्म किया या फिर आप उनके एक्सपेक्टेशन के हिसाब से क्वेश्चन के आंसर दे पा रहे हो या नहीं, उसके रिव्यू वो आपको देते हैं। और जैसे ही वो रिव्यूज़ आना बंद हो जाएंगे आप एक ट्रेंड एक्सपर्ट बन जाएंगे और फिर आपको कॉमिक्स के रिव्यूज़ नहीं आएंगे। और फिर अगर आपके जो सी एफ स्कोर है अगर वो कंटिन्यूसली भी कम होते हैं तो भी आपका अकाउंट रिवोक नहीं होगा। और इसी वजह से ट्रेनिंग सेशन में ट्रेनिंग के टाइम पर आपका अकाउंट Chegg रिवोक कर देता है, क्योंकि उन्हें लगता है कि आप स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस को सही से सॉल्व नहीं कर रहे हो। और इसी वजह से आपको आपकी तरफ से एक टिकट रेस करनी होती है जिसमें आपको बताना होता है कि कैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो और किस वजह से आपका सी एफ स्कोर डाउन गया। और इन सभी चीज़ और जो टिकट आपने रेस करी है और जो आपने मैसेज लिखा है उस मैसेज को कंसिडर करके वो आपका अकाउंट रीएक्टिवेट कर देते हैं। तो ये थे कुछ आंसर जो कि बहुत सारे एक्सपर्ट्स के मन में आते हैं जब उनका अकाउंट रिवोक हो जाता है। और अगर आपको नहीं पता है कि कैसे टिकट रेस करनी है तो मैंने यहाँ पर आई बटन को क्लिक कर दीजिए, वहाँ पर आपको एक वीडियो मिल जाएगा जहाँ पर मैंने टिकट रेस करके बताया और क्या आपको लिखना है, किस तरह से टिकट रेस करनी है, कैसे आपका अकाउंट रिवोक हो गया है तो उसे कैसे एक्टिवेट करना है, वो सारी चीज़ें बताई है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दो। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।